तो इस पिछले tutorial के अंदर मैंने आपको ओएस मॉड्यूल के बारे में बताया था कि आप कैसे ओएस मॉड्यूल का यूज़ कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ इस if name equal equal main क्या चीज़ है, इसका हम क्यों यूज़ करते हैं और ये किस लिए यूज़फुल है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, अभी एक फटाफट से अपना नया tutorial बनाता हूँ, name equal equal main dot P Y, ठीक है, ये मैं बनाता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ अपना जो tutorial नंबर है फिफ्टी फाइव, ठीक है, फिफ्टी फाइव। और जैसे मैं एंटर करता हूँ तो यहाँ पर देखिए गाइस, मैं आपको फाइल के बारे में बताऊँगा, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, मेरे पास एक P P dot P Y नाम की फाइल है, ठीक है। इसके अंदर मैंने कुछ फंक्शन बना लिए, कुछ फंक्शंस बना लिए, जैसे कि ये फंक्शन है जो सब फंक्शन है। और मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, अब मैं क्या करता हूँ, मान लो इस फंक्शन को मैं रन करके चेक कर रहा था कि भाई ये फंक्शन काम करता है कि नहीं करता है, ठीक है। और मैं प्रिंट भी कर रहा था, प्रिंट, और मैं ए को भी प्रिंट कर रहा था, ठीक है। जैसे मैं इसको यहाँ पर, एक सेकंड, प्रिंट की स्पेलिंग गलत हो गई है। और अब जैसे मैं इसको रन करता हूँ, क्या ये रन होता है? हाँ, ये रन हो रहा है, सब्सक्राइब our channel और फिफ्टी फाइव ये रन हो रहा है, ठीक है। और मान लो ये मैंने जो फंक्शन लिखा है ना, ये बहुत बड़ा फंक्शन है, और मैं चाहता हूँ मैं इस मॉड्यूल को ना, जो हमारी dot P P dot P Y है, इसको मैं इंपोर्ट करना चाहता हूँ अपनी इस वाली फाइल में। तो मैं क्या करूँगा, इंपोर्ट करूँगा, import P P, import P P, और मैं यहाँ पे इंपोर्ट करके यहाँ पे उस फंक्शन का यूज़ करूँगा, जैसे P P dot S U B S U B, और यहाँ पर मैं इस फंक्शन को स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। और जैसे मैं इसको रन करता हूँ, ये देखो ये क्या हो रहा है, ये हो क्या रहा है, मतलब कि सब्सक्राइब और चैनल भी आ रहा है और फिफ्टी फाइव भी आ रहा है, पर ये तो इसके अंदर है ना, ये क्यों आ रहा है, ठीक है, ये क्यों आ रहा है? मेरे को तो सिर्फ एक बार मैंने सब चलाया है और ये सब चलना चाहिए, ठीक है। ये गाइस ये इसलिए आ रहा है कि क्योंकि जब भी आप किसी मॉड्यूल को इंपोर्ट करते हो, किसी python फाइल को इंपोर्ट करते हो, तो ऑटोमेटिकली उस python की फाइल के अंदर जितनी भी चीजें होती हैं उन सबको एग्जीक्यूट कर देता है। जो हमारा python का इंटरप्रेटर है वो इन सबको एग्जीक्यूट कर देता है, उसके बाद यहाँ पर आता है, पहले इनको एग्जीक्यूट करता है, उसके बाद इस चीज को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। तो उसको रोकने के लिए उसका एक सॉल्यूशन है हमारे पास, if name equal equal main, ठीक है। वो कैसे हम लिखते हैं, सबसे पहले आप लिखोगे इफ, उसके बाद आप अंडरस्कोर अंडरस्कोर नेम लगाओगे, फिर अंडरस्कोर अंडरस्कोर, फिर इक्वल to लिखोगे, underscore underscore main underscore underscore ये लिखोगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर लगाता हूँ कोलन। ये खाली इक्वल नहीं लगाना आपको, इक्वल इक्वल लगाना। इक्वल इक्वल का मतलब आपको पता है ये चेक करता है, ठीक है। अगर ये दोनों इक्वल हैं तो तो ये होना चाहिए, तो तो ये होना चाहिए, वरना ये नहीं होगा। अगर मैं इसको अब यहाँ से रन करता हूँ तो तो हमारे पास सब्सक्राइब और चैनल और फिफ्टी फाइव आ रहा है, ठीक है। और अगर मैं अब इसको यहाँ से इस फाइल से रन करता हूँ तो हमारे पास सिर्फ ये आ रहा है सब्सक्राइब our channel. ये कैसे हो रहा है, ये इसका मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर, ये हो क्या रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर प्रिंट करूँ, प्रिंट नेम, प्रिंट नेम, मतलब कि ये चीज़ क्या है, ये नेम एक तो वेरिएबल है, साफ साफ पता चल रहा है कि ये नेम क्या है, ये एक वेरिएबल है। अगर मैं इसको प्रिंट करूँ तो यहाँ पर क्या आया, मेन, मतलब कि जिस programme को आप चलाओगे, जिस भी programme को आप चलाओगे तो उसके नेम में मेन सेव हो जाएगा, ये मेन सेव हो जाएगा। मेन मतलब कि ये है अभी मेन programme. और अगर मैं इसको यहाँ से कमेंट आउट कर दूँ और अगर मैं यहाँ पर जाऊँ, यहाँ पर मैं करूँ प्रिंट name, print name, ठीक है। और अगर मैं अब इसको यहाँ से रन करता हूँ तो अब जो मेन programme है वो ये है। अब क्या है यहाँ पर मेन हुआ, इस नेम के अंदर अब क्या है मेन है, अंडरस्कोर अंडरस्कोर मेन और अंडरस्कोर अंडरस्कोर ये है इसके अंदर नेम के अंदर। तो अगर ये दोनों सेम है तो तो ये प्रिंट होना चाहिए, वरना नहीं होना चाहिए। अब हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे और ये वाला नेम देखते हैं क्या है, ठीक है। अब जैसे मैं इसको रन करता हूँ तो यहाँ पर देखो पीपी आया, पीपी मतलब उस python फाइल का नाम, मतलब कि जब हम इस programme से एग्जीक्यूट करते हैं इस programme को, तो जो मेन programme होता है ना उसी का नाम मेन होता है। बस जिस programme को एग्जीक्यूट करते हैं सिर्फ उसी का नाम मेन होता है, और बाकी दूसरे जो हमने इंपोर्ट कर रखे हैं वो ऑटोमेटिकली उनके नेम में वो सेव होगा जिस नाम की वो फाइल है। जैसे कि ये पीपी नाम की फाइल है तो इस नेम में पीपी सेव हो जाएगा जब हम इसको कहीं और से रन करेंगे तो, मतलब कि इसको अगर किसी दूसरी फाइल में इंपोर्ट करके रन करेंगे तो यहाँ पर हमारा मेन का ये फंक्शन है। जैसे हम जैसे सी सी प्लस प्लस में जावा से और अदर लैंग्वेज से अगर आप आए तो उनके अंदर स्पेशल मेन फंक्शन होता है, ठीक है। तो इसके अंदर मेन फंक्शन है नहीं, लेकिन आप मेन को इस तरीके से आप ऐसे यूज कर सकते हो, ऐसे बना सकते हो, ठीक है। तो ये है हमारा मेन फंक्शन का काम। तो गाइस ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं था ये आज, बस मैंने आपको बताना था कि ये नेम इक्वल इक्वल मेन है क्या चीज़ और इसको कैसे और क्यों यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो गाइस मिलते हैं आपको फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो भी python सीखना चाहते हो। गाइस बेसिक से लेकर इस ट्यूट वन से लेकर प्रिंट हेलो code से लेकर आज हम कहाँ आ चुके हैं, हमने सारा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड कर लिया है, सब कुछ तो कर लिया है, ठीक है। तो आज हम कहाँ आ चुके हैं बिल्कुल एडवांस लेवल पे। अब जो है सिर्फ आपके मैं कुछ मॉड्यूल्स के बारे में बताऊंगा, फिर आपकी जो python है वो कंप्लीट हो जाएगी, बस आपकी प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड है। तो गाइस मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए guys bye, see you in next video. लेकिन जाने से पहले आज आप क्या कीजिएगा, इस मेरी जो प्लेलिस्ट है python की आप उसको एक्सेस कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर आप यहाँ पर यूट्यूब पर death code लिख के आप यहाँ पर इसको एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पर आपको सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी मेरी स्टार्टिंग से लेकर एंड तक की। आप देखिए, जो भी आपको डाउट लगे आप कमेंट में पूछ सकते हैं गाइस, आपको आपका रिप्लाई जरूर मिलेगा अगर मैं दे सका तो। तो गाइस मिलते हैं आपको फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए guys bye, see you again in next video.